Hello students, ITI NCVT classes में आप सभी का स्वागत है। मैं रुपेश सिंह आज आप लोगों के लिए ITI admission 2024 के विषय में आप लोगों को जानकारी देना चाहता हूं। मैं आप लोगों को बता दूं कि 10 अगस्त से 16 अगस्त के बीच में प्रथम चयन सूची में जिनके नाम आए हैं वह अपना एडमिशन ले सकते हैं। तो सबसे पहले छात्र को अपना बुलावा पत्र लेकर आना होगा संस्थान में, और वो कैसे निकालेंगे, वो www.scvtup.in पर जाकर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर यानी कि पंजीकरण संख्या एवं डेट ऑफ बर्थ जन्म तिथि को डालेंगे तो आपका बुलावा पत्र निकल के सामने आ जाएगा। यदि आपका चयन हुआ है तो संस्थान का नाम, किस संस्थान में आपका हुआ है, किस ट्रेड में हुआ है, क्या रैंक है आपकी, आपका अपना नाम, सभी इन्फॉर्मेशन उस बुलावा पत्र में होगी, तो आप उसको पढ़ सकते हैं। पढ़ने के बाद उसको प्रिंट आउट निकाल लीजिए। आवेदन फॉर्म का प्रिंट आउट निकाल लीजिए, क्योंकि जब आप एडमिशन कराने जाएंगे तो ये कुछ जो मैं डॉक्यूमेंट बता रहा हूँ इनके प्रिंट आउट आपके पास होने चाहिए। एक फाइल कवर होना चाहिए। अब आवेदन फॉर्म कहाँ से निकालेंगे? जब आपने फॉर्म को फिल किया होगा तो आवेदन फॉर्म आपने प्रिंट कराया होगा। मान लीजिए आपने आवेदन फॉर्म प्रिंट ना कराया हो तो आप लोगों के लिए निकालने के लिए आपको उसी साइट www.scvtup.in पर जाकर अपना आवेदन फॉर्म प्रिंट करने का एक ऑप्शन आ रहा है, वहाँ पर जाकर आप लोग अपना फॉर्म को निकाल सकते हैं। चार फोटो की जरूरत पड़ेगी और एक फाइल कवर लेकर आएँ। आधार कार्ड लेकर आएँ, क्योंकि आधार कार्ड बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वेरिफिकेशन के लिए। यदि आरक्षण से किसी प्रकार से कोटा आपको मिला, रिजर्वेशन मिला है, तो उसका प्रमाण पत्र आपको प्रवे-, प्रवेश के संबंध में आपको सूचना देनी होगी, उसकी फोटोकॉपी आपको लेकर आनी होगी और ओरिजिनल भी लेकर आना होगा। तो यह प्रमाण पत्र आपको लेकर आने होंगे। जाति निवास प्रमाण पत्र लेकर आना होगा। प्रमाण पत्रों की सत्यापित कॉपी जो कि अपने खुद से सत्यापित करेंगे उसका एक सेट बनाकर लेकर आए। सभी जाति के वर्ग के अभ्यर्थी के लिए तीन सौ रुपये कौशन मनी डिसाइड की गई है, तो तीन सौ रुपये तो जमा करना ही करना है। और जो प्रशिक्षण शुल्क जो है चालीस रुपये प्रति माह के हिसाब से, तो एक वर्ष का चार सौ अस्सी रुपये जमा होगा। यदि कोई S C S T student है तो उसके लिए कोई भी प्रशिक्षण शुल्क जमा नहीं होगा, बस तीन सौ रुपये कौशन मनी के, ए, ए, उसके तीन सौ रुपये आपके जमा करे जाएंगे। और अंतिम विद्यालय जहाँ से आपने कोई शिक्षा ग्रहण करी वहाँ से टीसी आपको उसकी प्रथम प्रति आपको जमा करनी होगी। टीसी लोग बच्चे भूल जाते हैं, टीसी जरूर लेकर आए। और प्रवेश पत्र 2024 में जो प्रवेश लेने वाले जो हमारे बच्चे हैं, 2015 से पहले यदि उन्होंने हाई स्कूल या आठवां उत्तीर्ण किया है तो उसकी सत्यापन ऑनलाइन नहीं हो पाता है, तो अभ्यर्थी को अपने समस्त मूल प्रमाण पत्र संस्थान में जमा करने होंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और घोषणा पत्र हर संस्थान का अपना होता है कि कोई बच्चा शैतानी करते हुए पाया जाता है या किसी चीज़ का उल्लंघन करता है तो उसका नाम पृथक कर दिया जाएगा। इस प्रकार से घोषणा पत्र भी कुछ संस्थान फिल कराते हैं।
और आवश्यकता अनुसार शपथ पत्र भी जमा करने होते हैं। मान लीजिए किसी का एज गैप है या एजुकेशन गैप है, ऐसा कुछ भी है तो फिर वो शपथ पत्र में आपको जमा करना पड़ता है। तो ये संस्थान ही बताता है जहाँ पर आपका चयन हुआ है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये डॉक्यूमेंट्स ज़रूर लेकर जाएं, क्योंकि ये डॉक्यूमेंट्स आपके होंगे तो आपका एडमिशन है वो तुरंत कर दिया जाएगा। अन्यथा की स्थिति में आप लोगों को दोबारा आना पड़ सकता है। और जो भी डॉक्यूमेंट्स की कमी है तो उसको इस वीडियो के माध्यम से आप पूरी कर लें और इस वीडियो को खुद भी देखें और अपने साथियों को भेजें और उनको बताएं कि ये वीडियो देखकर आप जो भी डॉक्यूमेंट सर ने बताए हैं तो आप कुछ अवश्य ले जाएं ताकि आपका एडमिशन हो जाए। दिनांक 10 अगस्त से 16 अगस्त तक प्रथम चरण की जो काउंसलिंग प्रोसेस है, यानी कि जो एडमिशन प्रोसेस है वो चलेगा। तो आज 10 तारीख है, स्टार्ट हो गया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग संस्थान जाकर अपना एडमिशन लेना सुनिश्चित करें। धन्यवाद।